Type three भी एक बहुत ही महत्वपूर्ण टाइप है। इसमें क्या होगा कि वर्कर जो है वह काम को छोड़ करके बीच में जाएगा। अगर दो वर्कर है तो उसमें से एक वर्कर काम को बीच में छोड़ के जाएगा। वह कुछ दिनों तक काम करके जा सकता है या काम समाप्त होने से पहले काम छोड़ करके जा सकता है। तीन वर्कर है तो हो सकता है कि उसमें से दो वर्कर जो है वो काम छोड़ के जाए। तो इस टाइप को हम लोग जो है, इस तरह के क्वेश्चन को हम लोग टाइप थ्री के अंदर देखने वाले हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट टाइप है, ध्यान से पूरा कॉन्सेप्ट समझिएगा। पहला क्वेश्चन बिल्कुल इजी क्वेश्चन से शुरुआत कर रहे हैं। बोला है एक काम को 24 दिनों में, बी 40 दिनों में। यहाँ तक तो हमें कोई दिक्कत नहीं है। एक काम को कर सकता है 24 दिनों में, ठीक है, और बी इसी काम को कर सकता है 40 दिनों में। एक बात आप हमें बताइए कि टोटल वर्क कितना हो जाएगा? सर 24 और 40 का एलसीएम 120, 120 में 24 से भाग करेंगे 5, 120 में 40 से भाग करेंगे 3, दोनों के एक एक दिन का काम निकल गया। आगे क्या बोला है इसके आगे, यहां से देखिएगा, यदि वे दोनों एक साथ मिलकर 10 दिन तक काम करें तो काम का कितना अंश बच जाएगा। दोनों मिलकर 10 दिन तक काम करें, आप बताइए कि दोनों मिलकर एक दिन में कितना यूनिट काम करता है? सर दोनों मिलकर एक दिन में 5 और 3 8 यूनिट काम करता है। अगर ए और बी मिल जाए तो एक दिन में 5 और 3 8 यूनिट काम कर लेगा। और कितना दिन काम करता है? 10 दिन, तो 8 गुने 10 80 यूनिट काम यह जो है आपका 10 दिन में कर लेगा। अब आप एक बात बताओ कि टोटल काम हमारा कितना है? 120 यूनिट, इसमें से 80 यूनिट काम आपका हो गया तो शेष कितना काम, शेष कितना बच रहा है काम? अभी भी काम शेष बच रहा है 40। वे एक साथ मिलकर 10 दिन तक काम करता है, एक दिन में दोनों मिलकर 8 यूनिट, तो 10 दिन में आठ दहाई अस्सी यूनिट काम कर लेगा। तो 120 टोटल काम है, इसमें से 80 यूनिट काम हो गया, बचा कितना? 40 यूनिट काम बचा है। हमें यह बताना है कि काम का कितना अंश बच जाता है, तो काम का कितना अंश बच जाएगा 10 दिन में? 40 यूनिट काम आपका बच जाएगा। 120 में से 80 यूनिट काम हो गया तो 40 यूनिट काम बच जाएगा। अच्छा, यह जो 40 यूनिट काम बचता है कितना में? 120 में। जब भी अंश पूछे इसका मतलब टोटल कितना काम नीचे रखिएगा और काम कितना बच जाता है उसको ऊपर रखना है। काटिए इसको, अगर इसको काटते हैं 40 से तो 40 से कम 40 और 40 तिया 120, कितना काम आपका शेष बच जाएगा? एक बट्टा तीन, यही आपका यहाँ पे आंसर हो जाएगा। ठीक है, कितना काम आपका शेष बच जाता है? एक बट्टा तीन। अगर पूछा जाता कि कितना काम हो जाता है, कितना अंश काम हो जाता है, तो 80 यूनिट काम हो जाता है कितना में? 120 में, यानी 80 बट्टा 120 यूनिट काम आपका हो जाता है। शेष कितना बच जाएगा? 40, कितना में? 120 में, यानी कि 40 बट्टा 120। अगर यह क्वेश्चन पूछ लेता कि कितना प्रतिशत काम आपका बच जाता है, तो इसी चीज को प्रतिशत में, भिन्न को प्रतिशत में बदलने के लिए क्या करना पड़ता है? 100 से गुना, तो इसी में 100 से गुना कर लेते, यह निकल जाता कि कितना प्रतिशत काम आपका बच जाता है। ठीक है।
चलिए, अगले सवाल में यहाँ देखिए क्या बोला है, महेश किसी काम को अकेले पूरा करने में 18 दिन, जबकि किशोर 36 दिन। महेश को 18 दिन लगता है और किशोर को 36 दिन। महेश को कितना समय लगता है? 18 दिन, और किशोर को समय लगता है 36 दिन। दोनों वर्कर का डे हमें पता है, हम यहाँ से टोटल वर्क निकालेंगे जो कि 36 यूनिट आएगा। छत्तीस में 18 से भाग करिए दो, छत्तीस में छत्तीस से भाग करिए एक, दोनों के एक एक दिन का काम निकल गया। आगे देखिए सवाल क्या बोला है, यदि वे, यहाँ से देखिए, यदि वे छह दिनों तक एक साथ काम करें तो पूर्ण काम का कितना प्रतिशत शेष रह जाएगा। छह दिन तक काम करता है, दोनों मिलाकर एक दिन में दो और एक तीन यूनिट होगा। दोनों मिलाकर के एक दिन में कितना यूनिट काम कर लेगा? दो और एक तीन यूनिट, यह दो यह एक, एक साथ काम करता है छह दिन, तो गुना छह कर लीजिए, यानी दो और एक तीन छह के अट्ठारह, तो अट्ठारह यूनिट काम आपका यह कर लेता है। कितने दिनों में? छह दिनों में। तो आप बताइए कि कितना प्रतिशत काम बच जाएगा? तो 36 में से 18 यूनिट काम हो गया, बचेगा कितना? 18। कितना प्रतिशत काम शेष बच जाएगा? आधा काम शेष बच रहा है, मतलब कि 50 परसेंट। इसको ऐसे भी निकाल सकते हैं। टोटल 36 यूनिट काम है, छह दिन में 18 यूनिट काम हो गया, तो बचा कितना काम? बच गया आपका 18 यूनिट काम। कितना शेष बच रहा है? तो 18 यूनिट काम शेष बचेगा। कुल कितना में? 36 यूनिट में। प्रतिशत के लिए हम क्या करते हैं? 100 से गुना करते हैं, ठीक है। सोल्व करिए, अट्ठारह दूना छत्तीस, दो से काटिएगा कितना हो जाएगा? 50। आंसर हमारा क्या हो जाएगा? 50 परसेंट आपका काम यहाँ पे शेष बच जाएगा। यही आपके क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। मान लीजिए कि यहाँ पे 12 यूनिट काम शेष बच जाता तो हम क्या लिखते? बारह बट्टा छत्तीस गुने सौ। पंद्रह यूनिट काम बच जाता तो पंद्रह बट्टा छत्तीस गुने सौ लिखते। काम कितना बचा हुआ है? अट्ठारह। कुल कितने काम में? छत्तीस प्रतिशत के लिए हम क्या करेंगे? सौ से गुना करेंगे। आगे चलते हैं, यह सब क्वेश्चन पूछा जा चुका है। आगे क्या बोला है? ए किसी काम को दस दिन में, बी उसी काम को बीस दिन में। ए किसी काम को कर सकता है कितने दिनों में? दस दिनों में। और बी इसी काम को कर सकता है बीस दिनों में। सबसे पहले आइए टोटल वर्क निकालते हैं। दस और बीस का एलसीएम हो जाएगा बीस। बीस में दस से भाग करेंगे, एक एक दिन का काम, बीस में बीस से भाग करेंगे, बी के एक दिन का काम निकल जाएगा। आगे क्या बोला है? ये वे दोनों चार दिनों तक एक साथ मिलकर काम करते हैं, इसके बाद एक काम छोड़कर चला जाता है, बी शेष काम को कितने दिनों में पूरा करेगा? अब ध्यान से समझिएगा, काम शुरू कौन किया है? हमेशा ऐसे क्वेश्चन में ध्यान रखना है कि काम शुरू कौन किया है, ए अकेले या फिर बी अकेले या दोनों मिल करके। बोला है वे दोनों चार दिनों तक एक साथ काम करते हैं, तो आप बताइए कि अगर यह दोनों मिल जाएगा तो एक दिन में कितना यूनिट काम कर लेगा? सर एक दिन में तीन यूनिट काम कर लेगा। तो एक दिन में दोनों मिलकर तीन यूनिट काम कर सकता है, तो चार दिन में कितना? तीन चौके बारह यूनिट काम कर लेगा। बीस में से बारह यूनिट काम यह दोनों मिलके कर दिया। आप बताओ शेष कितना यूनिट काम बच गया? आठ यूनिट।
दो और एक तीन यूनिट काम दोनों मिलके एक दिन में कर सकता है और चार दिन तक साथ में काम किया है तो तीन चौके बारह यूनिट तो बीस में से बारह यूनिट काम हो गया, बचा कितना? आठ यूनिट का। अब ए काम छोड़ के चला गया, बी शेष काम को कितने दिनों में? काम कितना शेष बचा हुआ है? आठ। और इस आठ यूनिट काम को किससे लेना है? बी से। बी बताइए कितने दिनों में करेगा? तो बी एक दिन में एक यूनिट काम कर सकता है तो आठ यूनिट काम में आठ बट्टा एक दिन का समय इसको लग जाएगा, यानी आंसर हमारा इस क्वेश्चन का क्या हो जाएगा? आठ डेज़ हो जाएगा। क्लियर? भाई बी से हमें इतना काम लेना है और बी एक दिन में इतना काम कर सकता है, तो बताओ कितना समय लग जाएगा? आंसर हो गया हमारा इस क्वेश्चन का आठ दिन। क्लियर हो रहा होगा? देखो यहाँ समझना है कॉन्सेप्ट, इस वजह से इन सारी चीज़ों को लिखना पड़ रहा है, नहीं तो केवल क्वेश्चन को देख करके आप बता सकते हैं कि आपका आंसर क्या होना है। यहाँ देखिए एबीसी अलग अलग किसी काम को 24, 15, 20 दिन में, एबीसी अलग अलग किसी काम को 24, 15, 20 दिन में, ए कर सकता है 24 दिन में, बी इस काम को कर सकता है 15 दिन में और सी कर सकता है 12 दिन में। सी कितने दिनों में कर सकता है इसको? 12 दिनों में। टोटल वर्क एक बार फिर से यहाँ से निकालिए, चौबीस पंद्रह बारह का एलसीएम हो जाएगा एक सौ बीस, एक सौ बीस में चौबीस से भाग करेंगे पाँच, एक सौ बीस में पंद्रह से भाग करेंगे आठ, एक सौ बीस में बारह से भाग करेंगे दस, तीनों के एक एक दिन का काम आपका निकल गया। बी और सी ने कार्य आरंभ किया, यह इंपॉर्टेंट है, हमेशा ध्यान रखिएगा कि काम शुरू कौन किया है। बी और सी, काम शुरू कौन किया है? बी और सी। तीन दिन के बाद उसने काम छोड़ दिया। आप बताइए कि बी और सी काम शुरू किया है तो बी और सी एक दिन में कितना यूनिट काम कर लेगा? सर बी आठ और सी दस, आठ और दस अट्ठारह यूनिट काम बी और सी मिलके कर सकता है एक दिन। और वह तीन दिन तक काम किया है तो अट्ठारह गुना तीन यानी कि चौवन यूनिट काम कर लेगा। तो 120 में से टोटल 120 यूनिट काम है, इसमें से चौवन यूनिट काम तीन दिन में हो जाएगा। तो 120 में से चौवन माइनस करिएगा, शेष कितना काम बच गया? शेष काम अभी भी हमारे पास छियासठ यूनिट बचा हुआ है। कितना यूनिट काम बचा हुआ है शेष हमारे पास? छियासठ यूनिट। अब बोला है कि ए अकेले शेष काम को कितने दिनों में पूरा करेगा? तो ए शेष काम कितना बचा हुआ है? छियासठ यूनिट। और यह काम किससे लेना है? ए से। भाई ए एक दिन में कितना काम कर सकता है? पाँच यूनिट। तो फिर छियासठ यूनिट काम में छियासठ बट्टा पाँच दिन, छियासठ बट्टा पाँच का वैल्यू क्या आ जाएगा? ग्यारह। यहाँ पे आपका क्या आ जाएगा? तेरह आ जाएगा ना, तेरह सही एक बट्टा पाँच दिन, यही आपके क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, ग्यारह सही आठ बट्टा पाँच दिन। तो जब भी इस तरह का सवाल मिले कि शेष काम कितने दिनों में करेगा, तो पहले हम यह देख लेंगे कि कितना काम बचा हुआ है। बोला यहाँ पे है कि बी और सी काम शुरू किया, काम बी और सी शुरू करता है, ठीक है, कितना दिन काम करता है? तीन दिन। तो बी और सी एक दिन में आठ और दस अट्ठारह यूनिट, तो तीन दिन में अट्ठारह या चौवन यूनिट, साठ में से एक सौ बीस में से चौवन यूनिट काम हो गया, इस कितना काम बच रहा है? छियासठ यूनिट। अब इस छियासठ यूनिट काम को किससे लेना है? ए से। बोला है शेष काम को ए कितने दिनों में करेगा? छियासठ बट्टा पाँच हमारा आंसर यहाँ पे हो जाएगा।
अगला सवाल फिर से देखिए वही है, ए शेष काम को कितने दिनों में पूरा करेगा? बोला ए अकेले किसी काम को बीस दिन में और बी पंद्रह दिन में। ए बीस, बी पंद्रह, सी अट्ठारह। ए बीस, ए कर सकता है बीस दिन में, बी सी काम को कर सकता है कितने दिनों में? पंद्रह दिनों में, और सी को समय यहाँ पे लग जाता है अट्ठारह दिन। सी इस काम को कितने दिनों में कर सकता है? अट्ठारह दिन। यही तो है, बीस पंद्रह अट्ठारह। टोटल वर्क यहाँ पे हम लोग फटाफट से निकाल लेंगे। बीस पंद्रह अट्ठारह का एलसीएम हो जाएगा एक सौ अस्सी, एक सौ अस्सी में बीस से बीस नमा एक सौ अस्सी, पंद्रह गुने बारह एक सौ अस्सी, अट्ठारह गुने दस एक सौ अस्सी, ठीक है। आगे सवाल में देखिए क्या बोला है, बी और सी, यहाँ से देखिए, यहाँ तक तो डाटा दे रखा था कि कौन वर्कर कितने दिनों में काम कर सकता है। यहाँ बोला है बी और सी एक साथ काम शुरू करते हैं लेकिन चार दिन बाद दोनों काम छोड़ देता है। बी और सी दोनों साथ में काम शुरू किया है तो बी और सी एक दिन में कितना यूनिट काम कर लेगा? सर बी और सी एक दिन में बारह और दस बाईस यूनिट काम कर लेगा। बी और सी ना, काम शुरू कौन किया है? बी और सी। तो आप बताइए कि बी और सी एक दिन में कितना यूनिट काम कर लेगा? यह बारह, यह दस, बाईस यूनिट काम, और चार दिन तक साथ में काम करता है तो बाईस चौके अट्ठासी यूनिट काम कर लेगा। तो 180 में से अट्ठासी यूनिट काम हो गया तो बचेगा शेष कितना? बचेगा आपका बिरानवे यूनिट काम। यही तो काम शेष बच जाएगा। बाईस चौके अट्ठासी, एक सौ अस्सी में से अट्ठासी माइनस करना है, पहले एक सौ अस्सी में से अस्सी माइनस करेंगे सौ बचेगा, और फिर आठ माइनस करेंगे बिरानवे। बिरानवे यूनिट काम आपका अभी भी बचा हुआ है। अच्छा, यह बिरानवे यूनिट काम किससे लेना है? शेष काम को ए कितने दिनों में, यानी इस काम को ए से लेना है। तो आप बताइए कि एक दिन में कितना यूनिट काम कर सकता है? नौ यूनिट। तो बिरानवे यूनिट काम में बिरानवे बट्टा नौ, कितना दिन का समय लग जाएगा? यानी दस सही दो बट्टा नौ दिनों का समय जो है यहाँ पे इसको लगेगा। इतना समय जो है वो आपको ए को लग जाएगा शेष काम को कंप्लीट करने में। और यहाँ पे हमें बी और सी को काम कर लेने के बाद, बी और सी को चार दिन काम कर लेने के बाद जो भी काम शेष बचता है उसी काम को किससे लेना है? उसी काम को हमें ए से लेना है। क्लियर? चलिए अब चलते हैं अगले क्वेश्चन में। अगला सवाल देखिए क्या बोला है। ए और बी क्रमशः पंद्रह और दस दिन में एक काम को कर सकते हैं। हर क्वेश्चन अलग अलग है, थोड़ा ध्यान से समझिएगा। ए और बी एक काम को पंद्रह और दस दिन, ए कर सकता है कितना दिन में? पंद्रह दिन में, और बी उसी काम को कर सकता है दस दिनों में। टोटल वर्क तो हम निकालेंगे ही, जब भी ऐसा क्वेश्चन मिले तीस हो जाएगा, पंद्रह दूना तीस, दस या तीस, दोनों वर्कर के एक एक दिन का काम यहाँ पे निकाल लिए। आगे सवाल को थोड़ा ध्यान से पढ़िए। बोला है वे एक साथ काम शुरू करते हैं लेकिन दो दिनों के बाद, देखिए दो दिनों के बाद, लेकिन बी दो दिनों के बाद काम छोड़ देता है। काम कौन छोड़ दिया है? काम बी छोड़ दिया है। कितने दिनों के बाद? दो दिनों के बाद, यानी दो दिन बी काम किया, बी सिर्फ दो दिन काम किया और काम छोड़ दिया।
आगे क्या बोला है? आगे बोला है अब ए शेष काम को पूरा करता है, यानी बचा हुआ शेष काम पूरा कौन करता है? ए करता है। बी सिर्फ दो दिन काम करता है, दो दिन के बाद जो भी काम शेष बचता है उसको ए पूरा करता है। हमसे यह पूछा है कि कार्य पूरा होने के लिए आवश्यक कुल दिनों की संख्या, यानी टोटल काम कितने दिनों में पूरा होगा। यह नहीं पूछा है कि शेष काम को, बचे हुए काम को ये कितने दिनों में पूरा करेगा। जो अब तक तीन क्वेश्चन आप देखे थे उसमें क्या पूछा जाता था कि शेष काम को ए या फिर बी कितने दिनों में पूरा करेगा। यहाँ क्या बोला है? यहाँ बोला है कि कार्य को पूरा करने के लिए आवश्यक दिनों की संख्या, बचा हुआ काम ए जरूर करता है, लेकिन हमें क्या बताना है? हमें बताना है कि पूरा काम कितने दिनों में समाप्त हुआ। इसको कैसे निकालेंगे? पहले देखिए, पहले जिस तरीके से आप क्वेश्चन को सोल्व कर रहे थे वैसे ही हम लोग करते हैं। तो ये सात काम शुरू करते हैं, लेकिन बी दो दिनों के बाद काम छोड़ देता है। तो दो दिन तक दोनों काम करेगा तो दो और तीन पाँच, एक दिन में पाँच तो दो दिन में दस यूनिट काम कर लेगा दोनों मिलके, तो तीस में से दस यूनिट काम हो गया, तो बचा कितना? बीस यूनिट काम। अब बीस यूनिट काम करेगा कौन? ए शेष काम करता है तो बीस यूनिट काम ए करेगा। एक दिन में दो यूनिट काम तो बीस यूनिट काम में बीस बट्टा दो यानी कि दस दिन। तो ए दस दिन में शेष काम करेगा, पूरा काम नहीं, ध्यान रखिए। जो शेष काम बच गया, ए और बी दोनों साथ में काम शुरू किया, दो दिन के बाद जो शेष काम बच गया उसको ए करेगा दस दिन में। तो काम पूरा होने में कितना समय लगेगा? तो दो दिन पहले जो समय लगा था, ठीक है, दो दिन तक दोनों साथ में काम किया था, दो दिन उसको भी हम लोग यहाँ पे ऐड करेंगे। बचे हुए काम में दस दिन और दो दिन पहले, यानी कि कुल मिलाकर के बारह दिन आपके क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। तो ऐसे सवाल को हम इस तरीके से बना सकते हैं। पहले हम क्या करेंगे, पहले जो है जितना काम हो चुका है उसको हटा लेंगे और उसके बाद शेष काम कितने दिनों में कंप्लीट हो रहा है उसको देखेंगे और दोनों समय को ऐड कर देंगे। एक तो तरीका यह हो गया। दूसरा देख लीजिए तरीका क्या होगा आपका। हमें एक चीज बस पता है इस क्वेश्चन में, जब भी पूछा जाए कि कार्य पूरा होने के लिए कुल कितना दिन समय लगा, तो आप देखिए काम तो दोनों शुरू किया है और बी दो दिन के बाद छोड़ दिया, यानी इस पूरे काम में बी के दो दिन का काम हटा लीजिए तो बाकी सभी काम तो यही किया है ना। तो बी दो दिन में कितना यूनिट काम कर लेगा? सर बी दो दिन में ना, एक दिन में बी तीन यूनिट तो दो दिन में तीन दूना छह यूनिट, तो छह यूनिट काम इसका हटा लीजिए, तो तीस में से छह हटा लिए, बचा कितना? चौबीस यूनिट काम। यह चौबीस यूनिट काम कौन किया होगा? ए। यह शेष काम नहीं है, ध्यान रखिएगा। शेष काम कब होता है? यह जब हम दोनों से दो दिन काम लेते, लेकिन दोनों से दो दिन तो काम लिए नहीं है। हम यहाँ पे ऐसा कर रहे हैं, एक चीज हमें इसमें पता है कि बी दो दिन के बाद काम छोड़ देता है, यानी इस पूरे काम में बी सिर्फ दो दिन काम किया है, तो दो दिन का काम अगर इसका हम हटा लेंगे तो बचा हुआ काम जो है वह ए किया होगा।
और ए जो है वह शुरू से अंत तक है, यानी यह 24 यूनिट काम जितने दिन में हुआ होगा उतना दिन ए करे, ए काम करेगा। तो ए एक दिन में दो यूनिट काम कर सकता है तो 24 यूनिट काम में 24 बट्टा दो दिन, यानी कि 12 दिनों का समय जो है वह आपको ए को लग जाएगा पूरे काम को करने में। इस बात को आप ध्यान रखिएगा, इस तरीके से बहुत ईजिली आपका आंसर आ जाएगा। ठीक है, हम क्या किए, पूरे काम में से बी के काम को हम हटा लिए। बी तो सिर्फ़ दो दिन काम किया है तो बी का दो दिन का काम अगर आप हटा लेते हैं तो जो काम शेष बच गया अब उस काम को ए ही तो करता होगा। और ए शुरू से अंत तक है मतलब यह 24 यूनिट काम जितना दिन तक चला होगा उतना दिन ए काम किया होगा। और ए शुरू से अंत तक है, यानी कि सम, पूरा पूरा समय जो है ए को लगा है, कुल दिन तक जो है आपका ये काम किया है। तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा, बारह दिन। आगे चलिए, अगला सवाल यहाँ भी देख लीजिए, पूछा है आवश्यक कुल दिनों की संख्या, तो ऐसे ही सोल्व करेंगे। ए बी सी छः बार छः आठ और बारह, ए बी सी छः आठ और बारह, ए काम कर सकता है छः दिनों में, बी काम कर सकता है आठ दिनों में, और सी सी काम को कर सकता है कितने दिनों में, बारह दिनों में। आइए फटाफट से टोटल वर्क निकाल लेते हैं, कितना हो जाएगा, चौबीस हो जाएगा, छः चौके चौबीस, आठ तिरिक चौबीस, बारह दूना चौबीस। ठीक है, बोला है वे एक साथ काम शुरू करते हैं, लेकिन यहाँ देखिए क्या बोला, ए और सी दो दिन के पश्चात काम छोड़ देता है। काम कौन छोड़ दिया है, ए और सी। देखिए ए और सी जो है वह काम छोड़ दिया है, कितना दिन के पश्चात, दो दिन के पश्चात। ठीक है, यानी ए और सी सिर्फ दो दिन काम करता है। अब बी शेष काम को पूरा करता है। अगर हमसे पूछता कि शेष काम को बी कितने दिनों में पूरा करता है, तो हम क्या करते, हम ए और सी, यहाँ बोला ए और सी दो दिन बाद काम, वे एक साथ काम शुरू करते हैं, मतलब ए बी सी तीनों एक साथ काम शुरू करता है, तीनों से हम दो दिन का काम ले लेते, दो दिन के बाद जो शेष काम बचता उसको हम बी से ले लेते, शेष काम कितने दिन में होगा उसको हम लोग निकाल लेते और दो दिन प्लस कर देते, टोटल काम कितने दिन में होगा, इस तरीके से हम लोग निकाल सकते थे। लेकिन हम क्या करेंगे, यहाँ पे बोला वे साथ में काम शुरू करते हैं, लेकिन ए और सी दो दिन बाद काम छोड़ देता है। अब बी शेष काम को पूरा करता है, ठीक है, अब बी शेष काम को पूरा करता है तो काम पूरा होने के लिए कितना दिन, यानी इस पूरे काम को जो 24 यूनिट काम हुआ है उसमें ए और सी सिर्फ दो दिन काम करता है, तो ए और सी के दो दिन का काम हटा लीजिए, तो ए और सी एक दिन में चार और दो छः यूनिट, इतना ही तो काम करेगा ना, चार और दो छः, चार और दो छः यूनिट एक दिन में, तो दो दिन में छः दूना बारह, तो चौबीस में से बारह यूनिट काम हटा लीजिए, बचा कितना, बारह यूनिट का। अब इस बारह यूनिट काम को कौन करता होगा, बी करता होगा, और कितने दिन में करेगा, जितना दिन काम चला होगा। तो बी एक दिन में तीन यूनिट काम करता है, तो बारह यूनिट काम में बारह बट्टा तीन, यानी आंसर क्या हो जाएगा, चार दिन। तो हमारा आंसर इस क्वेश्चन का चार दिन हो जाएगा। देखो बी ऐसा वर्कर है जो कि शुरू से अंत तक है, वे एक साथ काम शुरू करते हैं, यानी बी शुरू से काम आरंभ किया है।
और अंत तक है। इसका मतलब बी जितना दिन काम करेगा उतना ही दिन टोटल काम चला होगा। तो बी जो है वह 12 यूनिट काम करता है, टोटल 12 यूनिट ही काम करता है। कितना दिन इसको समय समय लग जाएगा? बी एक दिन में तीन यूनिट काम कर सकता है, तो 12 यूनिट काम में बारह बट्टा तीन यानी कि चार दिनों का समय इसको लग जाएगा। ठीक है, आगे चलिए, अगला सवाल देखिए क्या है। यहाँ बोला है ए बी सी क्रमशः दस, बारह और पंद्रह दिनों में एक काम को कर सकते हैं। दस, बारह और पंद्रह दिन, ए को लगता है दस दिन, बी को लगता है बारह दिन और सी को लगता है पंद्रह दिन। सी को कितना समय लगता है? पंद्रह दिन। दस, बारह, पंद्रह दिनों में एक काम को कर सकते हैं। फटाफट से टोटल वर्क निकाल लीजिए, क्या दिक्कत है इसमें? साठ हो जाएगा, दस छके साठ, बारह पंचे साठ और पंद्रह चौके साठ। बोला क्या है, वे एक साथ काम शुरू करते हैं। गौर से देखिएगा, वे एक साथ काम शुरू करते हैं लेकिन निश्चित समय के बाद बी और सी काम छोड़ देता है। देखो भाई, बी और सी काम छोड़ रहा है, काम कौन छोड़ रहा है? बी और सी। एक निश्चित समय के बाद, एक निश्चित समय के बाद बी और सी काम छोड़ देता है। तो काम कुल सात दिनों में होता है। कुछ दिनों के बाद, पिछले क्वेश्चन में तो दे रखा था कि कितने दिन के बाद काम छोड़ता है, चार दिन बाद, दो दिन बाद, तीन दिन बाद, ऐसे दे रखा होता था, लेकिन इस बार दिया नहीं है। बोला है कि एक साथ काम शुरू जरूर किया है बी और सी, लेकिन कुछ दिनों के बाद बी और सी काम छोड़ दिया, यानी शुरू से अंत तक बी और सी नहीं है। कुछ दिन तक बी और सी काम किया, उसके बाद छोड़ दिया। अब आगे बोला है कि इस तरह से कुल काम सात दिन में, सात दिन में काम कंप्लीट हुआ। जब सात दिन में काम कंप्लीट कब हुआ है? जब कुछ दिनों के बाद बी और सी काम छोड़ दिया। तो हमें यही बताना है कि कितने दिनों के बाद बी और सी काम छोड़ दिया है। तो एक बात बताइए, बोला है साथ में काम शुरू किया है, तो साथ में काम शुरू किया है और बी और सी बी और सी कुछ दिन के बाद काम छोड़ दिया है, इसका मतलब सात दिनों तक जो है बी और सी काम तो नहीं किया होगा, सात दिन से कम ही किया होगा, लेकिन ए जो है वह पूरा का पूरा सात दिन काम किया होगा। तो आप ऐसा करिए, ए का पहले काम इसमें से हटा लीजिए, तो ए एक दिन में कर सकता है छः यूनिट काम, ए पूरा का पूरा सात दिन काम किया तो छः सत्ते बयालीस, साठ में से बयालीस यूनिट काम हटा लीजिए, बचा कितना? अट्ठारह। यही अट्ठारह यूनिट काम कौन किया होगा? यही अट्ठारह यूनिट काम बी और सी किया होगा। और जितना दिन में अट्ठारह यूनिट काम बी और सी करेगा उतना दिन तक ही यह शुरू में काम किया होगा। तो यह अट्ठारह यूनिट काम बी और सी कितने दिन में कर सकता है? तो बी और सी एक दिन में नौ यूनिट काम, तो अट्ठारह यूनिट काम में अट्ठारह बट्टा नौ, यानी कि सिर्फ दो दिन जो है वह आपका कंट्रीब्यूशन है किसका? बी और सी का। तो हमारा आंसर इस क्वेश्चन का यही हो जाएगा कि कुछ दिन कहने का मतलब बी और सी कितना दिन तक काम किया है, यहाँ बी और सी दो दिन तक काम किया है।
समझ पा रहे होंगे कैसे इस तरह के क्वेश्चन को सोल्व करना है। ए बी सी किसी काम को दस बारह यहाँ तक तो ठीक है, वे एक साथ काम शुरू करते हैं लेकिन निश्चित समय के बाद बी और सी काम छोड़ दिया। इस तरह से काम सात दिन में कंप्लीट हुआ। तो काम कितना दिन में कंप्लीट हुआ है? सात दिन में। इसका मतलब है कि ए शुरू से लेकर के अंत तक काम किया होगा, पूरा का पूरा सात दिन, क्योंकि काम छोड़ के तो ए, ए गया नहीं है, बी और सी गया है। तो एक दिन में छः यूनिट तो सात दिन में सात छः के बयालीस, तो साठ में से बयालीस यूनिट काम तो आपका केवल ए कर दिया, बचा कितना? अट्ठारह यूनिट काम। अब यही अट्ठारह यूनिट काम बी और सी करेगा और जितने दिन में काम कंप्लीट होगा उतना दिन तक ही यह काम किया होगा। तो अट्ठारह यूनिट काम बी और सी एक दिन में जब नौ यूनिट काम कर सकता है तो अट्ठारह यूनिट काम में अट्ठारह बट्टा दो यानी कि आंसर क्या हो जाएगा आपका? आंसर इस क्वेश्चन का दो दिन हो जाएगा। बेसिक से भी इस सवाल को देखेंगे हम लोग, पहले एक क्वेश्चन और करते हैं ऐसा ही। एबीसी एक काम को क्रमशः बारह सोलह चौबीस दिन में कर सकते हैं। एबीसी एक काम को बारह सोलह चौबीस ए कर सकता है कितना दिन में? बारह दिन में। बी सी काम को कर सकता है सोलह दिन में और सी कर सकता है चौबीस दिनों में। सभी वर्कर का डे यहाँ पे दे रखा है। फटाफट से टोटल वर्क निकाल लीजिए। टोटल वर्क आपका अड़तालीस हो जाएगा। बारह चौके अड़तालीस, सोलह तिया अड़तालीस, चौबीस दूना अड़तालीस। ठीक है, आगे बढ़ते हैं सवाल में। यहाँ से देखिएगा क्या बोला है। बोला है कि वे एक साथ काम शुरू करते हैं लेकिन इसी समय के बाद ए और सी काम छोड़ देता है। काम कौन छोड़ा है? काम छोड़ा है ए और सी। कितने समय के बाद? एक निश्चित समय के बाद। निश्चित समय से पता नहीं चलता है कितना दिन। ए और सी छोड़ देता है तो कुल काम छः दिन में कंप्लीट होता है। अच्छा, काम जो है वो कितना दिन में कंप्लीट हो गया? छः दिन में काम कंप्लीट हो गया। काम छोड़ा कौन है? काम छोड़ा है ए और सी कुछ दिनों के बाद, बी तो नहीं छोड़ा है। इसका मतलब बी पूरा का पूरा छः दिन काम किया होगा। तो बी एक दिन में तीन यूनिट काम कर सकता है तो छः दिन में तीन गुने छः यानी कि अट्ठारह यूनिट काम कर लेगा। तो अड़तालीस में से अट्ठारह यूनिट काम हो गया, बचा कितना? बचा तीस यूनिट काम। इसी तीस यूनिट काम को कौन किया होगा? ए और सी। तो तीस यूनिट काम को ए और सी कितने दिनों में कर सकता है? ए और सी एक दिन में चार और दो छः यूनिट काम करता है तो तीस दिन में तीस बट्टा छः, तीस दिन में तीस बट्टा छः यानी कि पाँच दिन। तो पाँच दिन समय जो है वह किसको लगेगा? पाँच दिन समय ए और सी को लगेगा। इसका मतलब पाँच दिन तक ही ए और सी जो है वह काम किया है। पूरा का पूरा छः दिन काम नहीं किया है। छः दिन काम कौन किया है? छः दिन काम आपका बी किया है। बोला था ए और सी कुछ दिन तक काम करता है, उसके बाद काम छोड़ देता है। इस तरह से काम जो है वह छः दिन में कंप्लीट। तो ए और सी काम छोड़ा है, इसका मतलब बी पूरा काम किया होगा, शुरू से अंत तक होगा। बी पूरा का पूरा छः दिन काम किया होगा तो बी एक दिन में तीन यूनिट तो छः दिन में अट्ठारह, अड़तालीस में से अट्ठारह यूनिट काम हटा लीजिए, बचा कितना? तीस। इस तीस यूनिट काम को कौन किया होगा? ए और सी। और जितने दिन में इस तीस यूनिट काम को ए और सी करेगा उतना दिन तक ही यह जो है आपका साथ में काम किया होगा। ठीक है, तो तीस यूनिट काम यह दोनों मिलकर एक दिन में छः यूनिट काम कर सकता है, तो तीस यूनिट में तीस बट्टा छः यानी कि पाँच दिन तक जो है वो आपका शुरू से यह दोनों मिलकर काम किया है। यह आपके क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा।
आप इसको ऐसे भी सोल्व कर सकते हैं बेसिक से। कैसे? हम मान लेते हैं इसको, यहाँ बोला गया कि कुछ दिन तक ए और सी काम किया तो इसको मान लेते हैं कि माना कि एक्स दिन तक ए और सी काम किया। तो आप बताइए कि ए और सी मिलकर एक्स दिन में कितना काम कर सकता है? तो ए और सी मिलकर एक दिन में चार और दो छः यूनिट काम कर सकता है तो एक्स दिन में छः एक्स यूनिट काम कर लेगा। तो ए और सी छः एक्स यूनिट काम कर लिया। अब बचा काम कौन करेगा? तो बी कितना दिन काम, बी कितना दिन काम करता है? पूरा का पूरा छः दिन। तो बी एक दिन में तीन यूनिट काम कर सकता है तो छः दिन में छः त्रिक अट्ठारह इतना यूनिट काम बी कर लेगा। और इन सबको जोड़ने के बाद टोटल काम होता है, यानी कितना यूनिट? अड़तालीस। यह सब मिलाकर के अड़तालीस यूनिट काम करता है। यहाँ से देख लीजिए छः एक्स का वैल्यू कितना आ जाएगा? तीस। एक्स का वैल्यू निकाल लीजिए क्या आ जाएगा? पाँच। तो इस तरीके से भी आप अपना आंसर निकाल सकते हैं। हम क्या माने हैं कि माना कि ए और सी एक्स दिनों तक काम करने के बाद काम छोड़ देता है। वे एक साथ काम करते करते हैं, कुछ दिनों के बाद काम छोड़ देता है। तो हम मान लेते हैं कि एक्स दिन के बाद काम छोड़ लेता है तो ए और सी एक्स दिन तक ही काम करता होगा। तो ए और सी एक दिन में छः यूनिट तो एक्स हाँ, एक दिन में छः यूनिट तो एक्स दिन में छः एक्स यूनिट। और बी पूरा छः दिन काम करता है तो छः तिरिक अट्ठारह और इन सब का काम मिला करके टोटल काम हो रहा है यानी बराबर में अड़तालीस करेंगे यहाँ से एक्स का वैल्यू निकालेंगे यह हमारा आंसर हो जाएगा ठीक है। लेकिन सबसे बेहतर तरीका जो आपको यहाँ पे अभी बताया गया। अगला देख लीजिए इसमें क्या है? यहाँ बोला है कि ए और बी एक काम को 10 और 15 दिन में कर सकते हैं ठीक है भाई। ए कर सकता है कितने दिन में? ए कर सकता है 10 दिन में। और बी इसी काम को कितने दिनों में कर सकता है? बी इसी काम को कर सकता है पंद्रह दिनों में। फटाफट से टोटल वर्क निकालिएगा आप, इसमें तो कोई दिक्कत नहीं है। तो 10 और 15 का एलसीएम कितना हो जाएगा? 30, 10 तिया तीस, पंद्रह दूना तीस, ठीक है। आगे देखिए सवाल में क्या बोला है, वे एक साथ काम शुरू करते हैं, ठीक है भाई, लेकिन ए काम पूरा होने से पाँच दिन पहले, यह बात बहुत ही इंपॉर्टेंट है, काम शुरू होने से पाँच दिन पहले काम छोड़ देता है, तो कुल काम कितने दिनों में? अब तक आप क्या देख देख रहे थे कि मिलके काम करता है कुछ दिनों तक, शेष काम कितने दिन में कंप्लीट होगा। फिर आप देखें कि मिलके काम करता है कुछ दिनों तक, उसके बाद कुछ वर्कर काम छोड़ के चला जाता है, अब सब मिलके कुल काम को कितना दिन में कंप्लीट किया होगा, ठीक है, कुल काम कितने दिनों में कंप्लीट होगा, ऐसा देखे थे आप। उसके बाद आप देखे थे कि कुल काम कितने दिनों में कंप्लीट होता है वह दे रखा है, बीच में कुछ वर्कर जो है कुछ दिन तक काम करके चला जाता है, फिर हमें यही बताना होता था कि वह कितने दिनों तक काम करके गया है। यहाँ पे क्या है, यहाँ पे वर्कर काम कंप्लीट होने से पाँच दिन पहले काम छोड़ के जाता है। देखिए कंप्लीट होने से कितना कितना दिन पहले, पाँच दिन पहले काम छोड़ के जाता है। तब पूछ रहा है कि काम कितने दिनों में पूरा होगा। पहले तो इस क्वेश्चन को बेसिक से बनाते हैं। हम मान लेते हैं कि काम एक्स दिन में कंप्लीट हुआ, कितना दिन में, एक्स दिन में। बोला क्या इसमें, ए काम पूरा होने से पाँच दिन पहले चला गया, तो ए पाँच दिन पहले चला गया, इसका मतलब है कि अगर काम एक्स दिन में कंप्लीट हुआ है तो ए एक्स माइनस पाँच दिन काम किया होगा।
और बी पूरा का पूरा एक्स दिन काम किया होगा। सवाल क्या है, बोला है कि ए पाँच दिन पहले काम छोड़ देता है, बी तो नहीं छोड़ा है, बी शुरू से अंत तक, तो हम मान लेते हैं कि काम एक्स दिन में कंप्लीट हुआ तो बी पूरा का पूरा एक्स दिन किया होगा, लेकिन ए पाँच दिन पहले चला गया है, इसका मतलब ए एक्स माइनस पाँच दिन, तो ए एक दिन में तीन यूनिट काम कर सकता है, तो एक्स माइनस पाँच दिन में तीन गुने एक्स माइनस पाँच इतना तो काम ए कर लेगा, और बी कितना दिन काम करता है, बी पूरा का पूरा एक्स दिन, तो बी एक दिन में दो यूनिट, तो एक्स दिन में टू एक्स यूनिट काम कर लेगा, और ए और बी मिला करके काम कंप्लीट करता है तो इज इक्वल टू हम यहाँ पे थर्टी लिखेंगे। सोल्व करिए, थ्री एक्स माइनस का पंद्रह प्लस टू एक्स का वैल्यू कितना हो जाएगा, तीस के बराबर हो जाएगा। यहाँ से देखिए तीन और दो पाँच एक्स, पाँच एक्स का मान हो जाएगा माइनस पंद्रह के तीस में जुटेगा पैंतालीस, पाँच से अगर हम इसको काट लेंगे कितना होगा, नौ एक्स का वैल्यू क्या आ गया, नौ आ गया। एक्स क्या माने थे, काम कितने दिनों में कंप्लीट हुआ, आपका आंसर यही नौ दिन हो जाएगा। तो यह तो बेसिक से है, बेसिक से हमें नहीं जाना है। देखिए हम क्या करेंगे, थोड़ा सा ध्यान से समझिएगा। यहाँ पे हम क्या करेंगे, जब भी वर्कर पहले जाए तो जो वर्कर पहले जाएगा उसको जाने नहीं देना है, जो काम कुछ दिन करके जाएगा उसको तो आप जाने दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। जो वर्कर पहले जाए आप क्या करिए, उसको जाने मत दीजिए, आप उसके बदले में एक्स्ट्रा काम ले लीजिए। जैसे देखिए क्या बोला है, ए पांच दिन पहले काम छोड़ दिया। अच्छा, ए पांच दिन पहले काम छोड़ दिया, अगर पांच दिन पहले काम नहीं छोड़ता ये तो पांच दिन और काम कर लेता, तो पांच दिन में तीन पंचे पंद्रह यूनिट काम हमारा और बढ़ जाता, यही तो होता। ये पांच दिन पहले काम छोड़ दिया है तो अगर पांच दिन पहले काम नहीं छोड़ता तो क्या होता, ये पांच दिन काम और कर लेता, तो पांच दिन में कितना काम कर लेगा, पांच दिया पंद्रह, तो इतना काम और कर लेता, तो काम का मात्रा हो गया पैंतालीस। अब पैंतालीस यूनिट काम जो हुआ है उसमें ए और बी दोनों साथ में काम किया है, कोई वर्कर काम छोड़ के नहीं गया है। ए जो है वह पाँच दिन पहले जा रहा था, उसको जाने नहीं दिए, उसके बदले में पाँच दिन और काम हम ले लिए, काम हमारा बढ़ गया, कितना यूनिट काम हो गया, पैंतालीस। तो अब टोटल पैंतालीस यूनिट काम है जिसको ए और बी दोनों मिलकर किया है। तो आप बताइए कि 45 यूनिट काम दोनों मिलकर कितने दिनों में कर सकता है, तो दोनों मिलकर एक दिन में पाँच यूनिट काम, तो 45 यूनिट में पैंतालीस बट्टा पाँच यानी कि नौ दिनों का समय आपका लग जाएगा। यही कॉन्सेप्ट आपको यूज करना है। जो वर्कर पहले जाए उसको जाने मत दीजिए, क्या करिए उसके बदले में एक्स्ट्रा काम आप ले लीजिए। पाँच दिन पहले गया ये, अगर पाँच दिन पहले नहीं जाता तो पाँच दिन और काम कर लेता, तो पाँच दिन में पाँच या पंद्रह यूनिट काम बढ़ जाएगा। यानी काम हमारा पैंतालीस यूनिट काम, और यह पैंतालीस यूनिट काम करेगा कौन, ए और बी दोनों मिलकर। हमारा आंसर इस क्वेश्चन में नौ दिन हो जाएगा।
अगला देखिए एबीसी किसी काम को 10 12 15 दिन। एबीसी किसी काम को 10 12 15 दिन, यानी ए 10 दिन में, बी जो है उसको करता है 12 दिन में और सी 15 दिन में। एबीसी किसी काम को 10 12 और 15 दिनों में कर सकता है, ठीक है? एबीसी किसी काम को 10 12 और 15 दिन में। फटाफट से टोटल वर्क निकालिए, इसमें तो कोई दिक्कत नहीं है, साठ हो जाएगा। दस छके साठ, बारह पंचे साठ और पंद्रह चौके साठ, क्लियर? आगे देखिए क्या बोला है। वे एक साथ काम शुरू करते हैं, लेकिन बी काम पूरा होने से तीन दिन पहले, बी तीन दिन पहले जा रहा है, क्या बी को जाने देंगे? बिल्कुल जाने नहीं देंगे। हम क्या करेंगे, बी के बदले में तीन दिन और काम ले लेते हैं। तो बी एक दिन में पाँच यूनिट काम कर सकता है, तो तीन दिन में पाँच गुना तीन यानी पंद्रह यूनिट काम कर लेगा। तो बी को अगर हम जाने नहीं देंगे तो क्या होगा, बी तीन दिन और काम कर लेगा। तो तीन दिन में पाँच तिया पंद्रह, तो साठ और पंद्रह कितना हो गया, पचहत्तर यूनिट काम। यानी अब कोई वर्कर आपका गया नहीं है। बोला क्या है, काम कितने दिनों में कंप्लीट होगा, तो जितना दिन में पचहत्तर यूनिट काम हो जाएगा। तो आप बताइए पचहत्तर यूनिट काम सब मिलके कितने दिनों में, तो छः पाँच ग्यारह चार पंद्रह, सब मिलकर एक दिन में पंद्रह यूनिट काम, तो पचहत्तर यूनिटों में पचहत्तर बट्टा पंद्रह, यानी पाँच दिनों का समय यहाँ पे लग जाएगा। आपका आंसर इस क्वेश्चन का यही होगा। क्या किए, बी पहले जा रहा था उसको जाने नहीं दिए, तीन दिन बी पहले जा रहा था, तीन दिन अगर और इससे हम काम लेते हैं तो पंद्रह यूनिट काम हमारा बस बढ़ेगा, तो टोटल वर्क हमारा कितना हो जाएगा, पचहत्तर। अब इस पचहत्तर यूनिट काम को जितने दिनों में सब मिलकर करेगा उतना दिन तक ही काम आपका चला होगा। तो हमेशा ध्यान रखिएगा कि जब भी सवाल ऐसे आए कि तीन दिन पहले चला जाता है, पाँच दिन पहले चला जाता है, तो ऐसे क्वेश्चन में जो वर्कर काम से पहले, काम पूरा होने से पहले जाएगा उसको हमें जाने नहीं देना है।